नमस्कार, मैं Nirupama Tripathi from University of Allahabad Prayagraj. मेरा विषय है दाम्पत्य-सम्बन्धों में अभिचारात्मक विधान। विविध दुखों से व्याप्त होने के कारण मनुष्य आदिकाल से ही स्वयं की तथा अपने परिवार की सुरक्षा के प्रति सतर्क रहा है। इस कार्य में वह कभी प्राकृतिक उपायों का आश्रय लेता है तो कभी कृत्रिम साधनों का। अभिचार भी एक प्रकार का कृत्रिम उपाय है जो मनुष्य को संभावित हानियों से बचाने के उद्देश्य से प्रयोग में लाया जाता है। वैदिक काल से ही इस भावना का उत्कर्ष दृष्टिगत होता है। इसके फलस्वरूप मानसिक दुखों की से निवृत्ति, शत्रु निवारण, रोग नाश आदि कृत्यों से मुक्ति पाने हेतु इस कार्य का संपादन किया जाने लगा था, जिसे अभिचार की संज्ञा दी गई। इतना ही नहीं, सुखमय दाम्पत्य जीवन की पृष्ठभूमि में भी अभिचार की भूमिका स्पष्ट दिखाई देती है। अगर अभिचार के अर्थ, स्वरूप एवं प्रयोजन पर विचार करें तो कोश ग्रंथों में अभिचार शब्द का अर्थ किसी शत्रु को मारने अथवा हानि पहुंचाने के लिए किया जाने वाला यज्ञ अथवा मंत्र पाठ बताया गया है। अमर कोश में स्पष्ट कहा गया है कि हिंसा कर्माभिचार स्यात्, अर्थात हिंसा जिसका फल है ऐसा कर्म अभिचार कहलाता है। अभिचार के लिए कृत्या एवं वल्गम शब्द भी प्राप्त होते हैं। यजुर्वेद में अभिचार को स्पष्ट रूप से वल्गम कहा गया है, रक्षोहणम वल्गहनम इत्यादि इस रूप में। यहाँ किसी अनिष्ट की कामना से जो कृत्य किए जाते हैं, जैसे अस्थि आदि भूमि में दबाए गए हैं, उनको उनका उत्खनन के द्वारा उसे बाहर निकालने की चर्चा प्राप्त होती है। शतपथ ब्राह्मण में भी कृत्या और प्रतिसर शब्द अभिचार के लिए प्राप्त होते हैं। कृत्या शब्द अभिचार कर्म के लिए और प्रतिसर शब्द का प्रयोग अपशकुनों से प्रतिकार के रूप में किए जाने वाले कृत्यों के लिए होता है। मनुस्मृति में एक स्थल पर कृत्या और अभिचार दोनों एक साथ प्रयुक्त हुए हैं। यहाँ यह शब्द मारण, मोहन, उच्चाटन एवं दुष्ट प्रयोग के लिए प्रयुक्त हुआ है। यह निंदनीय ही नहीं, दंडनीय भी है। यदि इस क्रिया में किसी की मृत्यु न भी हो तो भी इसके लिए दंड का विधान मनु ने किया है। अथर्ववेद में भी कृत्या शब्द का प्रयोग हुआ है, किंतु वहां भी वह प्रशस्त अर्थ में नहीं है, निंदनीय अर्थ में ही पाया जाता है। ऋषि कहता है कि क्षीणवती नस्वती कर्णिनी कृत्या कृता संभृता विश्वरूप, इस रूप में वह सिर, नाक और कान से युक्त कृत्या अनेक आपत्ति वाली है, हम इसे दूर भगाते हैं, वह हमारे पास से चली जाए, इस रूप में कामना की गई है। और कृत्या को करने वाले व्यक्तियों के लिए अभिचारिणः यह पद प्राप्त होता है। इसके शमन के लिए औषधियों और मंत्रों का भी प्रयोग बताया गया है।
इस इस प्रकार से जो अनेक रूपों में कृत्या या अभिचार की भावना जो दिखाई देती है, उसके मूल में, उसकी पृष्ठभूमि में मूल रूप से आत्म संरक्षण की ही भावना स्पष्ट होती है कि आत्म संरक्षण के लिए ही यह इन कार्यों का प्रयोग किया जाता रहा है। ऋग्वेद में भी आदित्य आदि देवों की स्तुति के अवसर दिखाई देते हैं, उपलब्ध होते हैं, जिनका आशय यही था कि यजमान के यह दारिद्र्य को दूर करे, उसके दुस्वप्नों को दूर करे और उन्हें भांति भांति से उनके जीवन में जो आते हैं अनिष्ट, उन अनिष्टों से उनका निवारण हो सके, उन्हें दुख की निवृत्ति हो सके। इसी क्रम में रामायण और महाभारत में भी विविध प्रकार के शकुन, अपशकुन, जादू, टोना आदि से युक्त यज्ञों का व्यवहार दृष्टिगत होता है। रामायण के युद्ध कांड में चंदन, पुष्प और लाजा आदि के द्वारा अग्निदेव के पूजन पूर्वक आहुति देते हुए मेघनाद की चर्चा है। इसका उद्देश्य युद्ध में शत्रु पर विजय प्राप्त करना ही है। महाभारत में भी ऐसी राक्षसियों का उल्लेख आया है, जो यदि उनका, उन राक्षसियों का विधि विधान के साथ पूजन अर्चन नहीं किया गया तो वह गृह स्वामी के बालकों को का भक्षण कर लेती हैं। ऐसे अनेक स्थल प्राप्त होते हैं और दुस्वप्नों की बात, अपशकुनों की भी बात महाभारत में प्राप्त होती है, उनसे बचने के उपायों की चर्चा होती है। अब मुख्य रूप से दाम्पत्य संबंधों पर विचार करें तो दाम्पत्य का प्रारंभ ही विवाह से होता है। तो कन्या के विवाह हेतु अभिचार प्रयोग प्राप्त होते हैं। अगर एक उपयुक्त समय हो जाने पर भी कन्या को योग्य पति वर के रूप में नहीं प्राप्त होता है तो अथर्ववेद के सूक्तों में अनेक मंत्र प्राप्त होते हैं। सामवेद में ऐसे मंत्र प्राप्त होते हैं जिनका विनियोग करके वह पति के रूप में वर को प्राप्त कर सकती है वह कन्या। और उस, उसके लिए पतिव्रता स्त्री का आचरण बताया गया है, यदि उन आचरण का अनुगमन करती है तो भी वह उसमें सौभाग्य प्राप्त हो सकता है। इस प्रकार के अनेक मंत्र हैं, अथर्ववेद में भी हैं और इन्हें हम अभिचार से समीकृत कर सकते हैं, किंतु इस कृत्य में किसी के भी अनिष्ट की संभावना नहीं है। यह तो केवल एक अभीष्ट प्राप्ति के प्रयोजन से ही सिद्ध किए जाते हैं। अब विवाह हो जाने के बाद प्रेम रक्षण और सपत्नी का दमन भी आवश्यक होता है। प्रेम की रक्षा की गई जाए, इसके लिए भी देवताओं से प्रार्थना की गई है, वनस्पतियों से प्रार्थना की गई है कि स्त्री पुरुष का अभि हृदय अभिन्न हो जाए। जिस प्रकार नकुल सर्प को काट कर जोड़ देता है, उसी प्रकार से शक्तिशाली औषधि भी वियुक्त पति पत्नी को पुनः संयुक्त कर दे तथा उनका वियोग ना हो। कभी कभी ऐसा भी अवसर आता है कि पत्नी के रहते हुए भी उसका पति किसी दूसरी स्त्री की ओर आकर्षित हो जाता है, तो उस सपत्नी जन्य कष्ट उस पत्नी को होता है। सपत्नी निवारण के लिए वह भांति भांति के उपाय करती है। अथर्ववेद में इस प्रकार के बहुत से मंत्र हैं प्राप्त होते हैं जो सपत्नी निवारणार्थ प्रयोग में लाए जाते हैं। ऋग्वेद के दशम मंडल का एक सौ उनसठवां सूक्त सपत्नी नाशन सूक्त के नाम से ही प्रसिद्ध है। इसमें अनेक ऐसे मंत्र प्राप्त होते हैं जिसका प्रयोग करके कोई भी स्त्री अपने सपत्नी का विनाश कर सकती है। और एक सौ ऋग्वेद के दशम मंडल में ही एक सौ पैंतालीसवें सूक्त के आरंभ में ऐसी औषधियों का वर्णन है जिनके वियोग, जिनके विनियोग से सपत्नी को क्लेश प्रदान किया जा सकता है और पति को अपनी ओर आकर्षित किया जा सकता है। इसके अतिरिक्त अब गर्भ धारण करना, संतान के लिए गर्भ धारण करने की आवश्यकता है, सुखी दाम्पत्य जीवन के लिए संतान की आवश्यकता है, तो गर्भ धारण और गर्भ रक्षण के लिए भी अभिचारात्मक अनुष्ठान वेदों में प्राप्त होते हैं। विवाह के बाद कई वर्षों के पश्चात भी यदि स्त्री को संतान नहीं होता तो उसे बंध्या की संज्ञा दी जाने लगती है। ऐसी स्त्री स्वयं को समाज में अपमानित भी प्राप्त कर, अपमानित भी वो अपने आप को महसूस करती है और उसका जीवन भी दुखमय हो जाता है। तो ऋग्वेद के दशम मंडल के सूक्त संख्या एक सौ तिरासी और चौरासी को गर्भधारण हेतु प्रभावशाली माना गया है और विष्णु और त्वष्टा से प्रार्थना की गई है कि वह नारी को संतानवती करे, उसे प्रजनन के योग्य बनाए। विष्णु योनिम कल्पयतु त्वष्टा रूपाणि विंशतु, इस प्रकार से मंत्र प्राप्त होते हैं। और गर्भ धारण करने के बाद भी उस गर्भ का रक्षण भी अनिवार्य है। कभी कभी किसी प्रकार के राक्षसी या पैशाची प्रभाव के कारण स्त्री का गर्भ प्रायः नष्ट हो जाता है, उसकी संभावना बनी रहती है। तो ऐसा विघ्न उत्पन्न होने पर जीवन में उससे कैसे रक्षा की जाए, इसके उपाय भी वेदों में बताए गए हैं। ऋग्वेद के दशम मंडल में ऐसे प्रयोग हैं जिनसे गर्भ नष्ट करने की शक्तियों को होता है और उन गर्भ की रक्षा की जाती है। और ऋग्वेद में यह सूत्र रक्षोहा सूक्त के नाम से जाना जाता है। और संतान का नाश करने वाले रोग भी ना हो शरीर में, गर्भिणी स्त्री के शरीर में यदि कोई रोग हो जाए जिससे संतान के अनिष्ट की आशंका हो, तो उस रोग को दूर करने के लिए भी मंत्र बताए गए हैं। और प्रसव प्रसव जो है, गर्भवती स्त्री का प्रसव उचित समय पर और कष्ट रहित हो, इसके लिए भी प्रार्थना ऋषि करता है और अनेक मंत्र बताए गए हैं जिससे प्रसव, सुख रहित प्रसव की प्राप्ति होती है और संतान प्राप्त करके दंपति सुख में जीवन व्यतीत करते हैं। और दाम्पत्य जीवन में आने वाले स्वप्न और अमंगल के सूचक चिन्हों का भी नाश करने के लिए अनेक प्रकार के उपाय बताए गए हैं। तो इस प्रकार निष्कर्षतः हम यह कह सकते हैं कि हमारे सर्व प्राचीन साहित्य वेद यह सिद्ध करते हैं कि भारतवर्ष में अनादिकाल से ही किसी अदृष्ट शक्ति का अस्तित्व रहा है। अभीष्ट की प्राप्ति के लिए रहस्यमयी शक्तियों की स्थिति की परंपरा वेदों में प्राप्त होती है और इस हेतु विविध प्रकार के यज्ञ अनुष्ठान किए जाते हैं और मंत्रों का उच्चारण किया जाता है। फलतः मंत्र की शक्ति अपने यजमान की उन कामनाओं की सिद्धि में सहयोग प्रदान करती है जिसके लिए उन मंत्रों का विनियोग किया जाता है। प्राचीन काल में इसके विशेषज्ञ होते थे जो इसका अभ्यास करके बड़ी बड़ी सिद्धियां प्राप्त करते थे। वस्तुतः पार्थिव पदार्थों की प्राप्ति के लिए और समस्त अभीष्ट कामनाओं की पूर्ति के लिए किए गए कर्म ही अभिचार की श्रेणी में आते हैं। इसे यजमान की सदिच्छा एवं शुभेच्छा ही है। कामनाओं की पूर्ति में बाधक बनने वाला शत्रुवत होता है, अतः उसके निवारणार्थ भी क्रियाएं की जाती हैं। यही अभिचार है। इसे अनिष्टकारी कर्म अथवा हिंसात्मक कर्म से जोड़ा जाने लगा। अभिचार अकारण किसी को कष्ट देने की क्रिया नहीं प्रतीत होती, यह भौतिक सुख देने की क्रिया है। यह सत्य है कि वेद मंत्र स्वर्ग की कामना को प्राप्त करने के साधन के रूप में विशेष रूप से जाने जाते हैं, किंतु शरीर का धर्म निर्वाह करने हेतु उसे सुख पूर्वक रखना भी मनुष्य का स्वभाव है। वेद मंत्रों का आविर्भाव यज्ञीय साधनों को संपन्न करने के लिए ही हुआ, अतः अभिचार कर्मों में भी मंत्र के साथ साथ यज्ञ का भी प्रमुख स्थान रहा। कतिपय अपवाद के स्थलों को छोड़ दिया जाए तो अभिचार कृत्य भी प्रयोजनहीन अथवा अकारण किसी को कष्ट देने के लिए नहीं है। किसी से अकारण शत्रुता करके उसे पीड़ित करने के लिए अभिचार का प्रयोग कभी सफल नहीं होता। वैदिक यज्ञों का विकास तो एक ऐसी वैज्ञानिक विधा में हुआ था जिसका प्रयोग किसी भी दशा में लाभ उठाने हेतु किया जा सकता था। यह अभिचार यज्ञ भी तभी सफल होता है जबकि प्रयोक्ता दृढ़ निश्चय वाला हो, दृढ़ संकल्प वाला हो। और कालांतर में विकसित होने वाले तंत्र मंत्र, जादू टोना और अविश्वास, अंधविश्वास से जो क्रियाएं उत्पन्न होने लगी, वो उससे अभिचार को समीकृत नहीं किया जाता है, वह एक दंडनीय अपराध है। संभवतः उनके विचार में जादू टोना अकारण कष्ट देने की भावना है और यह अभिचार जो वैदिक परंपरा में प्राप्त होता है, जिससे मनुष्य का उत्कर्ष होता है और विभिन्न प्रकार के सुख की प्राप्ति होती है, वह अभिचार इस अंधविश्वास से कहीं अलग हटकर है। तो कोई भी वैदिक कार्य स्वरूपतः न तो निंदनीय सिद्ध किया जा सकता है और न ही दंडनीय, उसकी उपयोगिता ही उसकी निंदा और प्रशंसा में कारक होते हैं। धन्यवाद।